जय गुरु जी आज हम चर्चा करेंगे, अगर आपको सपन में शिवलिंग दिखाई दे या शिव जी के प्रतीक चिन्ह डमरू, त्रिशूल आदि दिखाई दे तो इसका क्या अर्थ होता है? जब आप भगवान भोलेनाथ की पूजा करते हैं, उनकी आराधना करते हैं, सेवा करते हैं, उनके मंत्र जाप करते हैं, और जब भगवान भोलेनाथ आपसे प्रसन्न होते हैं तो आपको कैसे कैसे संकेत मिलते हैं, अनुभूतियां होती हैं, इसकी चर्चा यहाँ आज हम करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ का जयकारा लगाइए और वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ये जानकारी अन्य भक्तों को भी मिल सके। तो लीजिए आइए शुरू करते हैं। सपन शास्त्र के अनुसार सपन में शिवलिंग के दर्शन होना, ऊपर दूध जल चढ़ाना, उनकी पूजा करना, ये सभी सपने दुर्लभ होते हैं। बहुत कम लोगों को ऐसे सपने आते हैं। हमारे पूर्व जन्म और वर्तमान के जन्म को लेकर के भी आते हैं। सपन में शिवलिंग देखना, शिव जी के प्रतीक चिन्ह देखना शुभ फल देने वाले होते हैं। आपकी समस्याओं के अंत होने का संकेत होता है, उन्नति का समय शुरू होने वाला होता है। आप अपने इष्ट देव की आराधना, सेवा, पूजा करते हैं, उनके मंत्रों का जाप भी करते हो तो भगवान आप पर अपनी प्रसन्नता, अपनी कृपा दिखाने के लिए संकेत देते हैं कि आपकी पूजा स्वीकार हो रही है। तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में आपको स्वप्न के माध्यम से संकेत देते हैं। कई भक्त कहते हैं, हम तो किसी और देवी देवता की पूजा करते हैं और हमें शिवजी या शिवलिंग के दर्शन हुए हैं। तो इसका एक अर्थ ये भी है कि आप पिछले जन्म में शिव भक्त रहे होंगे, आपकी भक्ति अधूरी रह गई होगी, तो भगवान शिव स्वप्न के माध्यम से आपको वापस याद दिलाते हैं। ऐसा अन्य शास्त्रों का भी मानना है। भगवान शिव देवों के भी देव हैं, कालों के भी काल हैं और बहुत भोले भी हैं और थोड़ी सी पूजा, जल, बेलपत्र आदि से ही खुश हो जाते हैं। जब हम भगवान भोलेनाथ की पूजा, आराधना, सेवा करते हैं तो भगवान भोलेनाथ भी अपनी कृपा, अपनी प्रसन्नता का एहसास किसी न किसी संकेत से दिलाते हैं, कभी स्वप्न के माध्यम से तो कभी कुछ अनुभूतियों से या प्रत्यक्ष संकेतों से। जब हमें भगवान भोलेनाथ स्वप्न में तप करते हुए दिखाई पड़े तो इसका अर्थ ये है कि आपके जीवन की परेशानियां दूर होने वाली हैं। तो भगवान भोलेनाथ को मन ही मन प्रणाम करें, उनका शुक्रिया करें। अगली सुबह उठकर शिव मंदिर में जाएं और शिवलिंग का दूध जल आदि से अभिषेक करें तो भगवान भोलेनाथ की कृपा आपके ऊपर अवश्य बनेगी।
स्वप्न शास्त्र के अनुसार स्वप्न में शिवलिंग के दर्शन जल चढ़ाते हुए होते हैं तो दर्शन मात्र से जिसका बुरा वक्त चल रहा हो, परेशानियां हो, तो ऐसा व्यक्ति स्वप्न में शिवलिंग देखता है तो उनके आने वाले अच्छे वक्त की निशानी है। अगर बीमार व्यक्ति स्वप्न में देखता है तो बीमारी खत्म होने का संकेत है। यदि गंगा किनारे शिवलिंग देखते हो, आसपास पानी बह कर जा रहा है तो यह शिवजी की असीम कृपा को दर्शाता है। सपन में शिवलिंग के दर्शन से सकारात्मक विचार आते हैं, उन्नति के रास्ते खुल जाते हैं, भगवान की आस्था आने लगती है। इसीलिए सपने में शिवलिंग देखना अति शुभ माना जाता है। स्वप्न में भगवान भोलेनाथ का डमरू दिखाई देता है तो इसका मतलब आपके जीवन में नई ऊर्जा का आगमन होना होता है। परेशानी बाधा दूर होगी और सफलता का संकेत है, भाग्य उदय होने वाला होता है। स्वप्न में भगवान भोलेनाथ हर किसी को दर्शन नहीं देते। स्वप्न में ये उन्हीं भक्तों को दर्शन देते हैं जो भगवान भोलेनाथ को अपनी अंतरात्मा से मानते हैं, उनकी पूजा आराधना सेवा करते हैं, उनके मंत्र जाप करते हैं या उनके बारे में चिंतन करते हैं। अटूट श्रद्धा होने पर ही दर्शन देते हैं। स्वप्न में बेलपत्र देखना चमत्कारी होता है, भाग्य उदयकारी होता है। गर्भावस्था में सपन में शिवलिंग दिखाई देना बहुत शुभ माना जाता है कि संतान योग्य उत्पन्न होगी, जो माता पिता का नाम रोशन करेगी और धार्मिक होगी। अविवाहित लड़की या लड़का स्वप्न में शिवलिंग पर दूध चढ़ाते देखें तो आगामी समय में उनको मनपसंद जीवन साथी मिलेगा। त्रिशूल देखने का मतलब आपकी अपने जीवन की उन्नति होगी, आने वाली परेशानियों को दूर करता है, आप अपने प्रतिद्वंदियों पर बिना लड़ाई झगड़े के विजय प्राप्त करेंगे। इस प्रकार स्वप्न देखने के बाद भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना ध्यान शुरू कर देना चाहिए। उनकी जो आप पूजा आराधना सेवा करते हैं उससे वो प्रसन्न है और ये स्वप्न दिखाता है कि आपको सिद्धि मिलने वाली है, आपका मनोरथ पूर्ण होने वाला है, आप सही दिशा में जा रहे हैं। ऐसे में उनकी पूजा और आस्था विश्वास से करनी चाहिए। रोजाना थोड़े समय के लिए ध्यान लगाना चाहिए। ऐसा करने से धीरे धीरे आपका जीवन पूरा बदल जाएगा। आप शिवलिंग सफेद देखें या अन्य रंग का, सभी शुभ हैं। यह संकेत है कि आपके जीवन में बदलाव आने वाला है। जब आप किसी समस्या में घिरे हुए हो, दिन रात उसी परेशानी के विषय में सोचते रहते हो, कोई दुख तकलीफ आपके मन में हो, तो आपको सपन में शिवलिंग दिखाई देना भगवान का इशारा है कि आप भगवान भोलेनाथ की भक्ति स्तुति कीजिए, उनकी शरण में जाइए या उनका जाप करना चाहिए तो आपके दुख दूर हो जाएंगे, आपकी समस्या दूर हो जाएगी। तो ये संकेत देने के लिए आपको सपन में शिवलिंग के दर्शन होते हैं।
आप उनकी पूजा कर रहे हो, अभिषेक कर रहे हो, बेलपत्र चढ़ा रहे हो, ऐसे स्वप्न देखने में बहुत आध्यात्मिक होते हैं, जिनको देखने में आनंद आता है, जिनके मन में श्रद्धा होती है, उन्हीं को भगवान के ऐसे संकेत मिलते हैं। ये गिनती के ही लोगों को ऐसे स्वप्न आते हैं या आने वाले समय में आप भगवान भोलेनाथ की भक्ति करने वाले हो तब आते हैं ऐसे स्वप्न। एक संकेत यह होता है, आपकी नींद ब्रह्म मुहूर्त में बिना अलार्म, बिना किसी के जगाए खुलने लग जाती हो तो समझ लेना चाहिए भगवान शिव की कृपा आप पर है। यह एक संकेत है, भगवान शिव की शक्ति ऊर्जा से आप जुड़ चुके हैं। यह एक देवी ऊर्जा का संकेत है जो आपके अवचेतन मन से जुड़ चुका है। तो यह संकेत है, आपको ईश्वरीय इच्छा अनुसार भगवान की भक्ति करनी चाहिए, उनकी आराधना, पूजा, सेवा करनी चाहिए, समय व्यर्थ नहीं करना चाहिए। ये शिव कृपा का संकेत है। आपके कार्य बनने लगते हैं, समस्याओं का हल आपको मिलने लगता है, आपकी वाणी में सत्यता आने लगती है, यानी आप जाने जाने कुछ बोल देते हैं तो वो सत्य घटित होने लगता है। जब आप शिव आराधना में गहरे उतरते हैं, मंत्र जाप करते हैं, तो आपका आज्ञा चक्र जागृत होने लगता है, आपको भविष्य में होने वाली घटनाओं का आभास होने लगता है, आपकी आध्यात्मिक ऊर्जा बढ़ने लगती है और आप शिव ऊर्जा से जुड़ते चले जाते हैं। कभी स्वप्न में शिव मंदिर, भगवान भोलेनाथ के प्रतीक चिन्ह, त्रिशूल, डमरू और बेलपत्र आदि दिख जाएं तो आप समझ लीजिए कि भगवान भोलेनाथ की कृपा आप पर होने वाली है। इसी तरह से कुछ प्रत्यक्ष संकेत भी मिलते हैं, कुछ अनुभूतियां भी होती हैं और प्रत्यक्ष संकेत तो ये होता है जैसे दीपक में फूल बन जाना और कभी गुलाब की पंखुड़ी बन जाती है या दो तीन फूल बन जाते हैं। कभी किसी देवता गणेश आदि जी की भी आकृति बन जाती है, तो ये दर्शाती है कि भगवान आपसे प्रसन्न है। कभी धूप अगरबत्ती की सुगंध का रुख भगवान की मूर्ति की फोटो की तरफ अपने आप हो जाता है और अनुभूति क्या होती है, जैसे आपको कभी इत्र की खुशबू आएगी, कभी पूजा करते करते आपके शरीर में सिरन सी आएगी, आपके रोम खड़े हो जाएंगे, प्रेम से आंखों में आंसू भी आ सकते हैं। तो इस तरह से अनुभूतियां होती हैं। इससे पता चलता है कि भगवान आपसे प्रसन्न है। आप जिस भी देवी देवता की आराधना पूजा करते हैं, वे देवता जैसे माँ दुर्गा, हनुमान जी, भैरव जी आपको सपन में दिखाई पड़ सकते हैं। तो समझ लीजिए आपके इष्ट देवी देवता की कृपा आप पर है। तो सपन से बाहर आने पर यानी जागने पर नहा धोकर अपने इष्ट को भोग लगाइए, उनकी पूजा आराधना कीजिए। कभी कभी क्या होता है, सपन में छोटी छोटी कन्याएं माँ की चुनरी ओढ़े दिखती हैं, तो इसका मतलब माँ की कृपा है, वो अति प्रसन्न है। कभी कभी क्या होता है कि हमने कोई मनौती मांगी हो और हम पूरा करना भूल गए हो, तो भी याद दिलाने के लिए हमें ऐसे स्वप्न आते हैं। तो माँ को चुन्नी चढ़ाएं, भोग लगाएं, बंदर दिखे तो हनुमान जी के दर्शन करें, प्रसाद चढ़ाएं। आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय।